हेलो बच्चों, आज हम लोग JCERT के कक्षा अष्टम में विषय गणित से area of two dimensional shape द्विबिंबीय आकृति का क्षेत्रफल प्रश्नावली चौदह दशमलव एक में दिए गए प्रश्नों का हल जानेंगे। हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर एक प्रश्न दिया गया है, निम्न आकृतियों की परिमाप ज्ञात कीजिए। यह जो है आकृति, इसका हमें परिमाप ज्ञात करना है। उससे पहले यहाँ हम लोग परिमाप क्या है जान लेते हैं। परिमाप है दिए हुए किसी भी आकृति में उसके सभी जो भुजा हैं उनके जो है का माप का योग। जैसे ये स्केल आप देख रहे हैं, इस स्केल में जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक का माप, फिर यहाँ तक का माप, फिर यहाँ तक का माप और फिर यहाँ तक के माप। इनको मापने के बाद जब हम इसे जोड़ते हैं तो वह जोड़ परिमाप कहलाता है। तो इसी प्रकार से किसी भी आकृति में आप परिमाप ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस दिए गए आकृति के लिए हमें परिमाप ज्ञात करना है। तो जैसे कि हम देख रहे हैं कि यहाँ ऊपर की ओर एक त्रिभुज है और नीचे एक अर्धवृत्त दिया गया है। तो और अर्धवृत्त और त्रिभुज दोनों में एक भुजा जो है वो कॉमन है, माने इसमें भी है उसमें भी है, तो हमें किसी एक में ही इसे सम्मिलित करना है। तो सबसे पहले इस आकृति के लिए जो है परिमाप क्या होंगे, इस भुजा का जोड़ और इस भुजा का जोड़ और साथ में इस दिए गए अर्धवृत्त का परिधि का जोड़, तब हमें इसका परिमाप ज्ञात हो जाएंगे। तो बच्चों इसे हम लोग ज्ञात करते हैं। यहाँ हम लोग लिखते हैं दिए गए आकृति का परिमाप, दिए गए आकृति का परिमाप, ठीक है, दिए गए आकृति का परिमाप बराबर, नीचे लिखते हैं टू प्लस टू, ये दो का और प्लस अर्धवृत्त का, अर्धवृत्त की परिधि। तो यहाँ हम लोग लिख सकते हैं दो और दो चार प्लस हम लोग जानते हैं कि वृत्त की परिधि बराबर होता है टू पाई आर, तो अर्धवृत्त के लिए ये दो से भाग हो जाएंगे, ये कट गए। अब तो यहाँ हमारे पास हो गया फोर प्लस ये पाई और आर. तो यहाँ जो ए ये है, ये व्यास है, हैं, वृत्त का व्यास यानी कि डी, डी बराबर डी जो है कितना है 2.8 सेंटीमीटर और आर बराबर होता है डी बाई टू, तो 2.8 बाई टू इसको काट देंगे तो हो जाएगा 1.4। तो ये आर क्या है, आर है त्रिज्या। तो यहाँ पर हमें वही त्रिज्या, तो यहाँ पर फोर प्लस ये बाईस बटा सात और आर है वन पॉइंट फोर, तो इसको काट सकते हैं, ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू। तो आप देख सकते हैं कि फोर प्लस इसको गुना करेंगे तो ये हो जाएगा फोर पॉइंट फोर और इनको जोड़ देंगे तो ये कितना हो जाएगा एट पॉइंट फोर सेंटीमीटर। तो इस दिए गए आकृति का परिमाप, परिमाप बराबर कितना प्राप्त हुआ, परिमाप बराबर 8.4 सेंटीमीटर। तो ये आंसर हो गया। अब अगला प्रश्न को देखेंगे, आप एक बार देख लें और इसका आप स्क्रीनशॉट भी चाहें तो ले सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से इसका स्क्रीनशॉट आप ले लेंगे। आगे हम लोग इसके आगे का प्रश्न करें। तो बच्चों यहाँ पर ये दूसरा आकृति है जिसमें यह एक वर्ग है जिसमें सभी भुजा सात सेंटीमीटर का है और ये एक वृत्त का एक चौथाई हिस्सा है। तो इस दिए गए आकृति के लिए हम लोग लिखेंगे कि किस प्रकार से परिमाप ज्ञात होगा। तो दिए गए आकृति का परिमाप बराबर यहाँ हो जाएगा वर्ग का परिमाप प्लस ये टू पाई आर होता है वृत्त का, तो टू पाई आर बटा ये फोर माने एक चौथाई है। तो अब वर्ग का परिमाप जो है आप जानते हैं कि भुजा स्क्वायर होता है और यानी कि चार गुने भुजा होता है, तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, वर्ग का परिमाप होता है वर्ग के सभी भुजाओं का जोड़ यानी कि फोर इंटू भुजा। तो फोर इंटू सेवन प्लस इसको काट देंगे तो ये हो जाएगा एक बटा दो, तो यहाँ हो गया pi pi r by two और फिर इनको गुना कर देंगे तो ये हो जाएगा अट्ठाईस और इस ये हो जाएगा बाईस बटा सात, आर का वैल्यू है सेवन, यहाँ दिया गया है सेवन और बटा टू, तो सेवन सेवन काट दिए, इसको काट देंगे ग्यारह से। अब बचा कितना है अट्ठाईस जोड़ ग्यारह, इसको जोड़ देंगे तो हो जाएगा उनतालीस, उनतालीस सेंटीमीटर। तो इस दिए गए आकृति के लिए जो है परिमाप उनतालीस सेंटीमीटर होंगे। ठीक है, तो अब हम लोग इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे और इसको लिख लेंगे। आगे हम लोग तीन नंबर के चित्र को देखेंगे और उसका हल करेंगे, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर जो हम लोग देख रहे हैं कि इस प्रकार की आकृति है, इसमें ऊपर की ओर आधा वृत्त दिया गया है और नीचे की ओर आधा वृत्त दिया गया है। तो अगर हम इसको जोड़ देंगे तो ये पूरा वृत्त हो जाएगा, परंतु इसमें वृत्त जो है उसका परिमाप निकालते हैं तो बाहरी जो रेखा है उनका ही हमें जो माप निकालना पड़ता है। और ये चौदह सेंटीमीटर और ये चौदह सेंटीमीटर जो है उसमें अलग से हो जा रहे हैं। तो इसे हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, दिए गए आकृति का परिमाप, आकृति का परिमाप बराबर, ठीक है। तो यहाँ हम लोग लिख देते हैं चौदह प्लस चौदह प्लस वृत्त का परिधि, ठीक है, या वृत्त का परिमाप, दोनों एक ही चीज़ है, वृत्त की परिधि। तो आगे चौदह और चौदह जोड़ देंगे तो अट्ठाईस हो जाएगा और वृत्त के परिधि बराबर टू पाई are. तो अब इस अट्ठाईस प्लस दो बाईस बटा सात गुने आर का वैल्यू है, ये इसका चौदह का आधा हो जाएगा, ये व्यास है। तो आर बराबर हम लोग इससे पहले वाले सवाल में क्या देखे कि आर बराबर डी बाई टू, तो इसका आधा हो जाएगा तो ये सात हो जाएगा, ठीक है। तो सात हो गया, तो सात और सात काट देंगे तो ऊपर क्या क्या बचा, अट्ठाईस प्लस बाईस दूनी चौवालीस, तो इन दोनों को जोड़ देंगे तो हमारे पास हो जाएगा आठ चार बारह और छः एक सात बहत्तर सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से इस दिए गए आकृति के लिए परिमाप निकले बहत्तर सेंटीमीटर। आगे हम लोग चार नंबर के आकृति को देखेंगे और उसका जो है परिमाप ज्ञात करेंगे। तो बच्चों हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर ये एक आयत की आकृति दिया गया है, परंतु यह भुजा इसका नहीं है और इसके अंदर की ओर एक अर्धवृत्त दिया गया है। तो इसके लिए हमें इस प्रकार से लिखेंगे, दिए गए आकृति का परिमाप, दिए गए आकृति का परिमाप बराबर, तो यहाँ पर एक आयत है तो आयत का परिमाप, आयत का परिमाप, और चूंकि आयत का परिमाप में से ये भुजा है नहीं इसलिए इसे हम लोग माइनस कर देंगे, ठीक है, और प्लस और अर्धवृत्त का परिमाप, अर्धवृत्त का परिमाप।
तो अब जो है आयत का परिमाप कितना है, आयत का परिमाप बराबर होता है दो लंबाई जोड़ चौड़ाई, ठीक है, minus two point eight plus अर्धवृत्त का परिमाप होता है पाई आर, इसको लिख दिए। अब दो लंबाई कितना है 2.8 और चौड़ाई है 1.5, इसमें से 2.8 प्लस पाई का वैल्यू है बाईस बटा सात। यहाँ तो यहाँ से यहाँ तक जो है ये अर्धवृत्त के लिए ये व्यास हो गया, तो इसका आधा 2.8, ये 2.8 इसका आधा हम लोग करेंगे तो हो जाएगा 1.4। तो यहाँ पर हम लोग आर अर्थात त्रिज्या हो जाएगा 1.4, तो फिर इसको काट देंगे तो ये हो जाएगा 0.2, ठीक है। अब जो है ये लिखेंगे, इसको हम लोग जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 4.3 और इसमें से 2.8 घटाना है और इसको गुना कर देंगे तो हो जाएगा 4.4। फिर इसको गुना कर देंगे तो इसको गुना करेंगे तो हो जाएगा 8.6 माइनस two point eight plus four point four. अब जोड़ और जोड़ जो है इन दोनों को जोड़ देंगे, ठीक है। तो इसको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 8.6 और 4.4 इसको जोड़ देंगे तो इस प्रकार से हो जाएगा 13। ये यहाँ पर लिखेंगे 13 माइनस टू पॉइंट एट और 13 में से 2.8 को घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 10.2 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर जो है दिए गए आकृति के लिए जो है परिमाप हमारा हम लोग कितना ज्ञात किए 10.2 सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसका आप लोग इसको नोट कर लेंगे। आगे हम लोग प्रश्न संख्या पाँच को, इसमें से जो पाँच नंबर है ये चार नंबर का था, अब पाँच नंबर के को देखेंगे कि कैसे उसका आकृति दिया गया है और उसका हल कैसे होंगे। तो बच्चों यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि ये एक आकृति है जिसमें ये आयत है, इसका ये भुजा चौदह सेंटीमीटर, ये आठ सेंटीमीटर है, परंतु इस जगह में एक जो है अर्धवृत्त बना हुआ है जिसका जो है व्यास सात सेंटीमीटर है। तो इसके लिए हम लोग कैसे रखेंगे, दिए गए आकृति का परिमाप बराबर एक आयत का परिमाप, और चूंकि यहाँ से यहाँ तक भुजा नहीं है तो इसे हम लोग माइनस सात लिखेंगे, सात, और फिर जोड़ इसमें अर्धवृत्त का परिमाप, अर्धवृत्त का परिमाप।
ठीक है, तो अब जो है आयत का परिमाप बराबर हम लोग जानते हैं दो लंबाई जोड़ चौड़ाई माइनस सात जोड़, यहाँ अर्धवृत्त का परिमाप होता है पाई आर, है ना, टू पाई आर बटा two is equal to pi r, ठीक है। और इस प्रकार से दो लंबाई कितना है चौदह और चौड़ाई है आठ, ठीक है। तो इसको इस प्रकार से लिखेंगे सात, और पाई का वैल्यू बाईस बटा सात होता है, और आर जो है यहाँ पर ये सात बटा दो है, सात बटा दो, यानी कि ये तो व्यास से व्यास इस जो है आकृति के लिए, इस वृत्त के लिए तो व्यास का आधा होता है त्रिज्या, तो इस प्रकार सात बटा दो हो गया। तो इसको काट देंगे ग्यारह से, इस प्रकार से काट देंगे, सात सात कट गया और दो ग्यारह बाईस, तो इसको इस प्रकार से लिखेंगे। तो ये हो गया चौदह और जोड़ आठ को, इसको दोनों को जोड़ देंगे, चौदह और आठ कितना होता है बाईस होता है, माइनस सात और इसको लिखेंगे ग्यारह, तो ये हो गया, गुना कर देंगे तो चौवालीस माइनस सात जोड़ ग्यारह, ठीक है। और अब चौवालीस में ग्यारह जोड़ देंगे तो हो जाएगा पचपन माइनस सात, इसको घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, पचपन में से सात जाएगा तो हो जाएगा अड़तालीस, ठीक है। तो इस प्रकार से इस आकृति का जो है परिमाप अड़तालीस सेंटीमीटर प्राप्त हुआ। तो बच्चों इसे आप नोट कर लेंगे। और इसके बाद हम लोग एक नंबर के प्रश्न का पाँचों प्रश्न का जो है हो गया है, हम लोग हल कर चुके हैं। अब हम लोग दो नंबर के प्रश्न को देखेंगे। तो बच्चों अभी तक हम लोग जो है परिमाप ज्ञात कर रहे थे और अब दो नंबर में जो है क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक आकृति दिया गया है जो आयत के आकार आकृति है, और यहाँ पर जो है बाहर की ओर एक आयत है और अंदर की ओर एक आयत है, और यहाँ पर एक छाया किया हुआ है, उस भाग में इस प्रत्येक ओर जो है एक मीटर की चौड़ाई है। तो दिए गए आकृति का हम क्षेत्रफल कैसे ज्ञात करेंगे, तो इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ लिखेंगे जो छायांकित, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर सबसे पहले ये बड़े जो आकार है, बड़े आकार का आयत, उसका क्षेत्रफल हो जाएगा, बड़ा आयत का क्षेत्रफल, ठीक है, क्षेत्रफल बड़े आयत का क्षेत्रफल घटाओ छोटे आयत का क्षेत्रफल, तब हमें जो है इसका क्षेत्रफल प्राप्त हो जाएगा, माइनस छोटे आयत का क्षेत्रफल, तो इस प्रकार से बड़े आयत के क्षेत्रफल कितना होगा, हम जानते हैं कि आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुना चौड़ाई। तो ये इसका लंबाई गुना चौड़ा हो गया, माइनस छोटे आयत का क्षेत्रफल भी, उसका भी लंबाई गुना चौड़ाई ही फार्मूला होगा। अब बड़े आयत के लिए लंबाई है 40 मीटर, तो 40 हो जाएगा, और चौड़ाई है हम देख रहे हैं कि 30 मीटर, तो 30 हो जाएगा। और छोटे आयत के लिए लंबाई इधर से भी एक मीटर कम और इधर से भी एक मीटर, यानी कि कुल मिलाकर दो मीटर कम। ये तो 40 में से दो चला जाएगा तो हो जाएगा 38 मीटर, 38। और उसी प्रकार से चौड़ाई में भी दो मीटर कम हो जाता है, ऊपर एक नीचे एक, तो ये हो जाएगा 28 मीटर, ठीक है, 28। तो अब जो है 40 और 30 को गुना करेंगे तो हो जाएगा 1200, और 38 और 28 को गुना करेंगे तो हो जाएगा एक हज़ार चौंसठ, ठीक है। इसको आप गुना करके देख लेंगे, एक हज़ार चौंसठ होता है। और अब जो है 1200 से एक हज़ार चौंसठ को घटाएंगे तो हो जाएगा 136। तो अब जो हमारे पास निकला ये मीटर स्क्वायर। अब हमें याद रखना है कि जब भी हम क्षेत्रफल को निकालें तो उसे मीटर स्क्वायर में दिखाना होगा, यानी कि वर्ग में दिखाना होगा। तो ये केवल यहाँ पर मीटर लिखने से नहीं होगा, इसे मीटर स्क्वायर दिखाना होगा, ठीक है। तो इसका जो है क्षेत्रफल कितना हो गया, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, माने इस जो छाया किया हुआ है उस भाग का क्षेत्रफल बराबर 136 मीटर स्क्वायर हो गया। अब हम लोग इसके दूसरे आकृति को देखेंगे और उसका भी हल करेंगे। तो बच्चों यहाँ पर इस आकृति में हम देख रहे हैं कि यहाँ पर एक आयत दिया गया है जिसकी लंबाई 8 मीटर है और चौड़ाई 5 मीटर है। साथ ही यहाँ पर इसके साथ ही एक जो है त्रिभुज दिया गया है जिसमें इसका आधार जो है 2 मीटर है। तो इस आकृति, इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर हम कैसे निकालेंगे, यहाँ इसमें होगा आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल जोड़ इस त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है, त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो आयत का क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है लंबाई गुने चौड़ाई। लंबाई को एल से लिखते हैं, लेंथ, और ये ब्रेथ ये इसको बी से दिखाते हैं, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर हम देखें कि ये किस प्रकार का त्रिभुज है। तो ये जो है समकोण त्रिभुज है। तो समकोण त्रिभुज के लिए जो है का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटा दो गुने आधार, आधार मैंने बी और गुना ऊंचाई, ऊंचाई मैंने एच, ठीक है। तो अब जो है एल, एल यानी कि लंबाई 8 मीटर है और चौड़ाई बी 5 है। तो उसके बाद एक बटा दो इसका आधार है दो और ये जो है ऊंचाई हो गया, तो ये हो गया 5। ये ऊंचाई इधर आयत है, चूँकि ये भुजा और ये भुजा बराबर है इसलिए ये भी 5 है। अब जो है ये 2 और ये 2 कट गए, आठ और पाँच को गुना करेंगे तो हो जाएगा चालीस, और इधर बच गया पाँच, और इन दोनों को गुना कर देंगे, ये जोड़ जोड़ देंगे चा, चालीस और पाँच को, तो ये हो जाएगा पैंतालीस। तो पैंतालीस जो है क्या प्राप्त हुआ, मीटर, मीटर स्क्वायर। तो इस प्रकार से इस छायांकित पूरे भाग का जो है क्षेत्रफल कितना प्राप्त हुआ, पैंतालीस मीटर स्क्वायर। अब हम लोग इसके तीन नंबर की आकृति को देखेंगे और उसका जो है किस प्रकार से क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे वो देखें। तो बच्चों हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर ये जो चित्र दिया गया है, एक वृत्त का चित्र दिया गया है और ये छायांकित भाग है। इधर जो इस छायांकित भाग में यह भाग छायांकित नहीं है, परंतु नीचे की ओर यह छायांकित है। अगर इसे हम उठाकर यहाँ रख दें तो ये आधा वृत्त जो है छायांकित रह जाता है और आधा वृत्त छायांकित नहीं रहता है। तो इसलिए लिखेंगे दिए गए छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, ठीक है, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। तो हम लोग जानते हैं कि वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर, इसलिए अर्धवृत्त का क्षेत्रफल हो जाएगा पाई आर स्क्वायर बटा टू। तो यहाँ पाई का वैल्यू होता है बाईस बटा सात और आर जैसे कि हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि सेवन है तो सेवन स्क्वायर और ये बटा दो है, तो इस प्रकार से अब बाईस बटा सात गुने दो और इधर हो गया सेवन इंटू सेवन, ठीक है। तो इसको काट देंगे एक को और इसको भी काट देंगे तो बच्चा कितना ग्यारह गुना सात, ठीक है। तो बाईस बटा सात, सेवन स्क्वायर बाई टू, यहाँ बाईस बटा सात हो गए और सेवन इंटू सेवन और ये दो नीचे यहाँ लिख दिए हैं, तो ग्यारह गुना सात बचा, तो इसको गुना कर देंगे तो हो जाएगा सतहत्तर सेंटीमीटर। तो सतहत्तर सेंटीमीटर क्या स्क्वायर, सेंटीमीटर स्क्वायर, हमेशा याद रखना है कि क्षेत्रफल को स्क्वायर में हमें दिखाना है, वर्ग में दिखाना है। तो इसे आप नोट कर लेंगे। अगर आगे हम लोग इसके चार नंबर के प्रश्न को देखेंगे और उसका भी जो है किस प्रकार से जो है हम लोग क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे उसे समझेंगे। तो बच्चों यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि ये एक वर्ग है जिसमें सभी भुजा जो है सात सात मीटर करके, सात सेंटीमीटर करके दिया गया है। ये सेंटीमीटर है, सात सेंटीमीटर करके दिया गया है और ये इस में ये दो अर्धवृत्त है और इस अर्धवृत्त को जो है छायांकित किया गया है। तो हम लोग जानते किस किस प्रकार से इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर दो गुना अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, ठीक है, अर्धवृत्त, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल का क्षेत्रफल।
तो हम लोग जानते हैं कि वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर बटा दो। तो यहाँ लिखेंगे दो गुना पाई आर स्क्वायर बटा दो, ये दो ये दो कट गए तो बचे क्या, पाई आर स्क्वायर. यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि ये जो अर्धवृत्त है उसका ये व्यास है, तो व्यास माने डी, तो आर बराबर होता है डी बाई टू, तो डी है सात, तो ये हो जाएगा आर बराबर हो जाएगा सात बटा दो, ठीक है। तो आगे हम लोग यहाँ पर लिखेंगे पाई बराबर बाईस बटा सात और आर बराबर सात बटा दो और इसे इसका स्क्वायर, तो इसको लिखेंगे बाईस बटा सात गुने सात बटा दो गुना सात बटा दो, तो इसको काट देंगे, फिर इसको काटेंगे तो ग्यारह हो जाएगा। अब जो है इसको ग्यारह और ऊपर बच गया सात, तो ग्यारह और सात को गुना कर देंगे तो हो जाएगा सतहत्तर और नीचे बच गया दो, तो इसको अब भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, अड़तीस दूनी होता है छिहत्तर, तो अड़तीस और यहाँ हो जाएगा पॉइंट फाइव। तो इस प्रकार से जो है इस दिए गए छायांकित भाग का क्षेत्रफल हो जाएंगे अड़तीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। तो बच्चों इस प्रकार से जो है एक और दो नंबर का जो सभी प्रश्नों का हल हो चुका है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को इसका लाभ मिलता रहे। और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। तो आज का आज का वीडियो यहीं समाप्त करता हूं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में इसके आगे के प्रश्न, जिसमें रहेंगे तीन से आठ तक के प्रश्न का उत्तर चौदह दशमलव एक प्रश्नावली में। तो घर पर रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। वीडियो अभी तक देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।